दोस्तों मुझे अक्सर बहुत सारे ऐसे कमेंट्स देखने को मिलते हैं जिसमें वैसे लोग जिन्होंने बिलकुल नए और फ्रेस पासपोर्ट के लिए कहने का मतलब यह कि जिन्होंने पहली बार पासपोर्ट के लिए अपलाई किया है और आफ्टर अपॉइंट्मेंट उन आपको पहली बारी appointment देने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि जो है आपका application जो है hold पे ना हो और अगर आपका application जो है by chance अगर वो hold पे हो गया है तो इसके बाद का आगे क्या further process होता है और आपको किस तरीके से अपने उस application के आगे जो है proceed करना है तो basically तरीके से आपने अपने application को दिया था उसी तरीके से उसको वहीं पे रोक दिया गया है मतलब यह कि उस पे आगे कोई भी कारवाई नहीं होगी उसको आगे proceed नहीं किया जाएगा जब तक कि आपके द्वारा जिस कारण उस application को hold किया गया है उसको आप clear ना करें दोस्तों basically यह होता है PSK के अंदर जब आप online apply करने के बाद जब आप एक अपना slot booking करते हैं और आप एक fixed date पे पीएस के मतलब पासपोर्ट से वाके अंदर या फिर post office पासपोर्ट से वाके अंदर के अंदर आप जाते हैं जहां पे आपका basically biometrics होता है आपके documents का वहां पे physically verification किया जा जहां पे आपकी photo ली जाती है जहां पे different counters बने होते हैं A, B, C counter पे आपको पार करने होते हैं जहां counter number A पे आपकी photo ली जाती है आपके documents की scan की जाती है document number B पे आपके documents की verification की जाती है और counter number C पे आपको जो है एक acknowledgement letter दिया जाता है वो इस बात का proof होता है कि आपका जो application है वो successfully हो चुका है matter फस्ता है दोस्तों यहां पे counter number B पे जहां पे basically passport officers होते हैं और वो आपके documents की physically check करते हैं जहां पे आपके पास जो भी documents आपने supportive documents वहां पे लगा हैं वो सभी बिल्कूल original form में होना चाहिए counter number A पे जो होता है guys वो होते है TCS के private staff उनको आपके documents कोई मतलब नहीं है आप उनको जो शो करेंगे वो as it is उसको जो है scan करके upload कर देंगे basically उनका काम यही होता है data entry का उनका काम होता है और से साथ ही साथ आपका photo जो है वो click करने का उनका काम होता है सारा जो main responsibility वाला work होता है वो counter number B पे जो passport officer बैठा होता है यह उनका काम होता है उनकी उनका जो job होता है उनका duty होता है वो यह होता है कि जो भी applicant है उनके सभी documents का बिल्कुल बारीकी से जाच करें कि वह बिल्कुल original form में हो कोई duplicate ना हो कोई photocopy ना हो और कोई भी उनका दिया हुआ दस्तावेज जाली या फिर फरजी ना हो अगर आप अपना कोई भी document original लेकर नहीं जाते हैं photocopy लेकर जाते हैं तो वो जो है इसको accept नहीं करेंगे और वो आपकी original form में नहीं लेकर जाते हैं आप photocopy लेकर जाते हैं या फिर आप mobile में कुछ photo लेकर जाते हैं यह सोच कर कि आप mobile में फोटो वहां पर शो कर देंगे या फिर अगर आप दीजी लॉकर के भरोसे जाते हैं दोस्तों दीजी लॉकर वाला जो यह है ना इसको लेकर बहुत लोगों ने problem face किया है कभी भी आप दीजी लॉकर के भरोसे वहां पर ना जाएं यहां पर जो है आपको disappointment ही होगा क्योंकि वहां पर हर एक डॉक्मेंट उनको physical और hard copy के form में चाहिए वह किसी का mobile टच नहीं करते हैं वहां पर आपकी बात नहीं सुनेंगे डीजी लॉकर की यहां पर कोई भी एक तरीके से authenticity नहीं है तो make sure कि आप जो भी document लेकर जाएं अप अपना अधार card बिल्कुल original form में लेकर जाएं pen card बिल्कुल original form में लेकर जाएं voter ID card या फिर driving license बिल्कुल original लेकर जाएं साथ ही साथ अगर आपने ECNR passport के लिए अपलाई किया है तो उसके साथ अगर आप अपने दसवी की mark sheet लेकर जा रहे हैं तो यह भी बिल्कुल original form में होना चाहिए दोस्तों में फिर से repeat कर रहा हूं अगर आप ECNR passport के लिए अगर आप अपने दसवी की mark sheet लेकर जा रहे हैं तो वह बिल्कुल original जो आपको board office से मिला था आपकी school से मिला था आपको वही लेकर जाना है कोई भी photocopy नहीं चलेगा कोई भी scan किया हुआ document यहां पे नहीं चलेगा बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कि कॉलेज में admission लिये होते हैं उनका original document व भी document वहां पे ले गए हैं उन सभी document में कुछ नकुछ error है कुछ नकुछ mistake है और यहां पे जरूरत है आपको उन mistake को सुधारने की और अगली बारी फिर से आने की दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में यहां बताता हूं यहां पे फिर से में repeat कर रहा हूं आपको minimum documentation लेकर चल लेकाते हैं दोनों चीज़ अगर आप वहां पे लेकर चले गए तो counter number A पर तो वह scan हो जाएगा लेकिन वह counter number B पे गए और अगर आपके आधार कार्ड में और voter ID कार्ड में किसी परकार का कोई भी mismatch है even a single spelling अगर आपके आधार कार्ड में आपका address में आपका house number दिया वर्ड एरिया पिन कोड सब कुछ सेम है तभी आपका दोनों चीज़ यहां पर वैलिड होगी अगर दोनों में कुछ dissimilarity है तो आप अपना दोनों में से कोई एक document लेकर मत जाओ आधार कार्ड इनफ है केवल आधार कार्ड लेकर जाओ वही अगर आप ECNR passport के लिए अपल common issues होते हैं common mistakes होते हैं जिसके कारण जो है counter number B पे जो बैठा हुआ passport officer होता है वो आपके application को hold कर देता है अब इसके बाद क्या दोस्तों यहां पर situation होते हैं पहला यह कि आपको वहीं पर अगर manually जो है वो नजर में आ जाती है तो आपको वहीं पर बता देंगे और आपको एक correction करके इस date पर आ जाओ तो उस case में क्या होगा कि आप बिल्कुल tension free रहेंगे कि आपको कि अपना document correction करवाना है ठीक है कुछ modification करवाना है अपडेट करवाना है और चुकि उन्होंने नया date दे दिया है तो आपको अगली बारी कोई भी appointment नहीं लेना है कोई किसी प्रकार का को कोई भी online यहां पे पहले से slot booking नहीं करना है आपको जो उस paper पे जो date लिखा गया है सेम उसी date पे आप फिर दुबारा चले जाओ लेकिन वहीं दोस्तों बाइद अगर same day during appointment अगर कुछ mistakes वो लोग नहीं पकड़ पाते हैं लेकिन बाद में एक बार फिर से आपका review होता है ज तो फिर वो अपने system में आपके application को hold कर देंगे उसके बाद जब अपना status चेक करेंगे तो वहां पर आपको hold show होना शुरू हो जाएगा यहां पर थोड़ा से आपको problem हो सकता है क्योंकि यहां पर जैसे आपका application hold होगा तो आप directly जो है PSK visit नहीं कर सकते हैं इसके लिए आप आपको फिर से appointment book करना होगा ठीक है आपको फिर से अगेन आप पैसे नहीं देने हैं hopefully लेकिन आपको से user ID password से login करना होगा और फिर से आपको PSK के अंदर appointment book करके ही जाना होगा और actually फिर आपको reason भी पता करना होगा कि आपका क्या reason है वह तो आपको mail आ जाएगा तो आप अमेशा कहता हूं prevention is better than cure आपको अमेशा अपने साइट से safe रहना चाहिए तो आपने जो भी डॉक्मेंट्स लिए हैं वो बिल्कुल और original form में होना चाहिए और साथ ही साथ कोई भी mismatch हो तो आप उसको जो है ना ले कर जाए तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप अपने application को hold होने से बचा सकते हैं और अगर पहली बारी में ही कर hold हो गया counter number A पे तो आप directly चले जाओ जो आपको date दिया गया है नहीं तो आपको online apply करके फिर से appointment book करके जाना होगा इसके अलावा दोस्तों अगर आप किसी प्रकार का कुछ और issue face कर रहे हैं कोई और problem face कर रहे हैं अपन बार जो में कोई नया content लेगा रहा हूं तो आप उसे मिस ना कर सकें तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए जैहिंद